जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम होगा कि punjab के एक कैप्टन आउट हो चुके हैं, जिनका नाम था कैप्टन अमरिंदर सिंह। आपने देखा होगा कि इन्होंने राज्यपाल को अपना इस्तीफा सौंप दिया था, क्योंकि आप जानते हैं कि जो मुख्यमंत्री होता है ये अपना इस्तीफा किसे देता है? राज्यपाल को देता है। और नए मुख्यमंत्री की अगर बात करें हम लोग, तो आपका जो राज्यपाल होता है वही नए मुख्यमंत्री का नियुक्ति करता है एक तरह से। और याद रखिए उसी व्यक्ति को एक तरह से सीएम बनाया जाता है जो या तो आप देखिए कि बहुमत प्राप्त दल का नेता हो, और अगर किसी पार्टी के पास बहुमत नहीं है तो राज्यपाल के पास ये विवेकाधिकार है कि वो उस व्यक्ति को मुख्यमंत्री बना सकता है जो बहुमत जुटाने में सफल होने की उम्मीद रखता हो, चाहे वो किसी भी सदन का सदस्य हो या ना हो, यानी कि विधानसभा का सदस्य है या नहीं है, इसका कोई मतलब नहीं है जब आप सीएम बनना चाह रहे हैं। लेकिन 6 महीने के अंदर आपको या तो विधानसभा से या विधान परिषद से सदस्य होना अनिवार्य होता है। और इसके कई उदाहरण आप लोग देखते भी हैं। उद्धव ठाकरे आपने देखा होगा, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री, जिस समय वो मुख्यमंत्री बनाए गए थे उस समय वो किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे। तो ये याद रखिएगा, आप भी मैं कहता हूं कि मुख्यमंत्री बन सकते हैं, लेकिन आगे 6 महीने के अंदर आपको किसी एक सदन से एक तरह से आपको सदस्य बनना होगा। तो जो अब आपके punjab के नए कैप्टन हैं चरणजीत सिंह चन्नी, इनकी कहानी क्या है, इनका बैकग्राउंड क्या है और अभी तक का इनका राजनीतिक सफर किस तरह से रहा है। और आपने देखा है कि इनका विवाद से भी काफी नाता रहा है और एक विवाद काफी चर्चा में रहा है, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। लेकिन आपको एक सामान्य जानकारी दे देते हैं punjab के बारे में और सीएम पद के बारे में, यानी कि मुख्यमंत्री के बारे में। आपको मालूम होना चाहिए कि जो अनुच्छेद आपका 163 है, इसके तहत मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है बहुमत प्राप्त दल के नेता के रूप में। जिसके पास बहुमत होता है, जिस पार्टी के पास बहुमत होता है, एक तरह से उसी का सीएम बनता है। मान लीजिए आप 100 सीटें हैं और जिस पार्टी के पास 51 सीटें होंगी वो आराम से अपना मुख्यमंत्री या अपना नेता चुन लेंगे और उसी को मुख्यमंत्री बना दिया जाता है। और जो मुख्यमंत्री होता है या अन्य मंत्री होते हैं वो राज्यपाल के सामने शपथ लेते हैं, तो ये भी याद रखिएगा।
और अगर हम लोग punjab के बारे में बात करें तो एक बार आप देख लीजिएगा, यहां आपको देखने को मिलेगा punjab, और आप सभी को मालूम होगा कि इसकी राजधानी है चंडीगढ़ punjab की। और एक बात, जब आपने देखा होगा कि जो कैप्टन अमरिंदर साहब थे, इन्होंने अपना इस्तीफा दिया, उसके बाद सिद्धू पर किस तरह से आरोप लगाए कि ये पाकिस्तान के जो यहाँ के मुख्य प्रधानमंत्री हैं या सेना प्रमुख हैं, इनसे इनके मेलजोल हैं, रिश्ते हैं। तो इस तरह के कई आपने देखा है कि आरोप गढ़े गए, एक तरह से लगाए गए पूर्व सीएम द्वारा। तो ये आपको punjab देखने को मिलेगा। और एक बात और यहाँ याद रखिएगा कि जो punjab है इसकी राजधानी चंडीगढ़ हो गई और 1 नवंबर 1966 को punjab को राज्य का दर्जा दिया गया था। और यहां आप देखेंगे विधानसभा सीटें 117 देखने को मिलेगी, राज्यसभा सीटें आपको 7 देखने को मिलेगी, लोकसभा सीटें आपको 13 देखने को मिलेगी। और जैसा कि आप सभी जानते भी होंगे कि जो विधानसभा सदस्य होते हैं इन्हें आपकी डायरेक्ट जनता के द्वारा चुना जाता है। अगर आप भी 18 साल के हो चुके होंगे तो मतदाता सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा और आप भी विधायकी को यानी कि विधानसभा के चुनाव होते होंगे तो उस समय आप लोग वोट भी डालने जाते होंगे। और जो लोकसभा सदस्य होता है उसे भी आप लोग ही चुनते हैं, लेकिन राज्यसभा सदस्य को आपके एमएलए यानी कि विधायक चुनते हैं। डायरेक्ट जनता के द्वारा राज्यसभा सदस्यों का चुनाव नहीं होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, ये कभी कभी पूछ लेता है कई बार आपका। और punjab के इतिहास में आप लोग देखेंगे तो अधिकतर मुख्यमंत्री यहाँ सिख ही देखने को मिलेंगे, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि यहाँ सिख समुदाय की जनसंख्या एक तरह से सबसे ज्यादा है। टोटल जनसंख्या का आप देखेंगे 58% के आसपास आपको सिख देखने को मिलेंगे। और एक बात याद रखिएगा, punjab जब से स्टेट बना हुआ है, राज्य बना हुआ है, उसके इतिहास में पहली बार एक दलित मुख्यमंत्री बनाया गया है। कौन? आपके जो चरणजीत सिंह चन्नी है। क्योंकि आपको बता दूं कि punjab में 32% के आसपास आपको दलित देखने को मिलेंगे। इसलिए आप सभी जानते हैं कि जो पार्टियां होती हैं, राजनीतिक पार्टियां होती हैं, वो इस तरह की चाल चलते रहते हैं, समुदाय किसी को सीएम बनाना, क्योंकि आप देखते हैं कि वोट बैंक इनके लिए सबसे जरूरी रहता है। और आपको बता दूं कि जो charanjit singh channi है, ये दलित सिख हैं, रामदसिया सिख समुदाय से आते हैं, तो ये भी याद रखिएगा। ये स्क्रीन पर आपको इनकी फोटो भी दिखाई दे रही होगी। ये है आपके punjab के नए कैप्टन।
और याद रखिएगा, इनके सामने बहुत सारी चुनौतियां भी हैं, क्योंकि आपने देखा है कि punjab में किस तरह से बगावत, एक तरह से आपको देखने को मिल रहा होगा कि बाहरी नेताओं की जरूरत ही नहीं रही है, विपक्ष की जरूरत ही नहीं रही है। कांग्रेस के अंदर अपने ही अंदर इस तरह के कारखाने बन चुके थे, कैद खाने कह लीजिए आप लोग, विरोध उठने लगे थे कि इसके चलते आपने देखा है कि अमरिंदर को इस्तीफा देना पड़ा। उन्हीं के लोग, उन्हीं की पार्टी के नेता उन पर उंगली उठाने लगे थे, उनके कामकाज पर उंगली उठाने लगे थे। तो जो नए आपके सीएम हैं चरणजीत सिंह, इनके सामने बहुत सारी समस्याएं देखने को मिलेगी। और आप सभी जानते हैं कि 2022 में विधानसभा चुनाव भी हैं, तो आने वाले वक्त में मालूम भी चलेगा क्या स्थिति रहती है कांग्रेस की, ये देखने को मिलेगी। तो इनका पूरा नाम चरणजीत सिंह चन्नी है और आपको बता दूं कि 2 अप्रैल 1973 को इनका जन्म होता है। कहां? भजोली, punjab में। और इनके पिता की बात करें तो एस हरसा सिंह इनके पिता थे और पत्नी की बात करें तो कमलजीत कौर इनकी पत्नी का नाम। इनके दो बेटे हैं, एक का नाम है नवजीत सिंह और दूसरे का नाम है रिदमजीत सिंह। और आपको बता दूं कि आप काफी आपके पढ़े लिखे भी हैं और आप देखिए कि छात्र जीवन से ही इन्होंने राजनीति शुरू कर दी थी। आप देखेंगे कि punjab टेक्निकल यूनिवर्सिटी से इन्होंने MBA किया हुआ है। कहां से? punjab टेक्निकल यूनिवर्सिटी से MBA किया हुआ है। और punjab यूनिवर्सिटी से ही इन्होंने चंडीगढ़ से कानून की पढ़ाई की हुई है, यानी कि आप देखिए कि कानून भी इन्होंने पढ़ा हुआ है, LLB आप जानते भी होंगे। तो आपको बता दूं कि इनके अगर व्यवसाय की बात करें, हम लोग पैसा की बात करें, तो ये हैंडबॉल के खिलाड़ी भी रहे हैं और अभी आप जानते हैं कि राजनेता हैं। और राजनीतिक पार्टी की बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि कांग्रेस से संबंध रखते हैं, यानी कि कांग्रेस पार्टी के हैं। अब बात आती है इनके राजनीतिक सफर की। और आप सोचिए कि नेताओं के सबसे जरूरी कोई अगर टॉप एक तरह से आप कहिए कि बैकग्राउंड महत्व रखता है, जिस वजह से हम लोग उनके बारे में पढ़ते हैं, तो उनका राजनीतिक सफर ही रहता है कि आखिर वे किस तरह से सफल रहे हैं या अपने राजनीतिक जीवन में असफल रहे हैं। तो आप देखेंगे कि इनके चरणजीत सिंह चन्नी के राजनीतिक सफर की तो स्कूल छात्र संघ के सबसे पहले अध्यक्ष बनते हैं। क्या बनते हैं? अध्यक्ष बनते हैं। श्री गुरु गोविंद सिंह कॉलेज के ये अध्यक्ष बनते हैं। आगे चल के आप देखेंगे 3 कार्यकाल के लिए नगर पार्षद बनते हैं। आपके क्षेत्र में भी आप देखते होंगे कि नगर पार्षद होता है, उसी की बात कर रहे हैं। आगे चल के आप देखेंगे कि ये नगर परिषद के अध्यक्ष बनते हैं, यानी कि आप देखिए कि डायरेक्ट इनकी कहीं एक तरह से एंट्री नहीं हो जाती है, बहुत नीचे से उठकर ये आगे बढ़ते हैं।
और आप देखिए कि इस तरह के नेता काफी सफल भी रहते हैं। आपने देखा है लालू यादव हो, नीतीश यादव हो, माफ करिए नीतीश कुमार हो आपके, ये सभी इनका बैकग्राउंड अगर आप देखेंगे तो कॉलेज की राजनीति से उठकर आए हुए हैं। फिर आप देखेंगे जेपी आंदोलन आपने देखा होगा, सुना भी होगा, देखा तो नहीं होगा, उस समय हम लोग आप लोग थे ही नहीं। और आप सभी जानते हैं कि जेपी आंदोलन के कारण ही कांग्रेस चुनाव हार जाती है 1977 के बाद, इमरजेंसी के बाद जब चुनाव होते हैं। और आप सभी लोगों ने यह भी पढ़ा होगा कि कांग्रेस की छोड़ी हारने की, इंदिरा गांधी अपनी भी सीट नहीं बचा पाती हैं, वो भी चुनाव हार जाती हैं। और उसी आंदोलन से आप देखेंगे कि आपके नीतीश कुमार हों, लालू यादव हों, ये सभी नेता, इस तरह के नेता, सुशील मोदी हों, उभर के आते हैं। और आप देखिए लालू यादव तो काफी राजनीति में सफल भी हैं, नीतीश कुमार आप देखिए राजनीति के मास्टरमाइंड माने जाते हैं। रामविलास पासवान आपने देखा होगा, उन्हें तो राजनीति का मौसम वैज्ञानिक भी कहा जाता था। खैर छोड़िए उनकी, हम लोग चरणजीत सिंह चन्नी की बात कर रहे हैं। साल 2007 में चमकौर साहिब से ये विधायक चुने जाते हैं, निर्दलीय। और आप सोचते हैं कि निर्दलीय विधायक चुनना एक बड़ी बात होती है, निर्दलीय सीट जीतना, चुनाव जीतना एक बहुत बड़ी बात होती है। तो आप देखेंगे 2007 की बात है, निर्दलीय विधायक बनते हैं। कांग्रेस के जो कांग्रेस से लड़ रहा था विधायकी का चुनाव, उसे हराते हैं। फिर आप देखेंगे साल 2012 में भी चमकौर साहिब से वे विधायक बनते हैं। 2012 में भी ये विधायक बनते हैं, यानी कि दूसरी बार भी एमएलए यानी कि विधायक का चुनाव जीत जाते हैं। फिर आप देखेंगे कि 2015-16 में चन्नी punjab विधानसभा में विपक्षी नेता रहे हैं 15-16 में। फिर आप देखेंगे साल 2017 में punjab में फिर से विधानसभा चुनाव होते हैं आपके, और जिसमें आपने देखा है कि कांग्रेस को बहुमत मिलता है। और उसी में आपने देखा है कि जो आपके कैप्टन अमरिंदर सिंह थे, ये आपके मुख्यमंत्री बनाए जाते हैं। तो 2017 के विधानसभा चुनाव में भी चमकौर साहिब से चरणजीत सिंह चन्नी विधायक तीसरी बार बनते हैं और कैप्टन अमरिंदर सिंह की कैबिनेट में मंत्री बनते हैं और इन्हें तकनीकी शिक्षा और औद्योगिक प्रशिक्षण मंत्रालय दिए जाते हैं। और बात आती है अब, तो आप सभी जानते हैं कि 20 सितंबर 2021 यानी कि आज के ही दिन इन्होंने punjab का 27वां सीएम बनाया गया इन्हें।
तो अभी फिलहाल ये आपके punjab के मुख्यमंत्री बनाए गए हैं। अब आने वाले समय में आप लोग करंट से जुड़े रहिए, देखते रहिए कि चरणजीत सिंह चन्नी आप किस तरह से अपने राजनीतिक जीवन में आगे क्या करते हैं, कितने सफल होते हैं, या क्या दोबारा सीएम बन सकते हैं 2022 के चुनाव, जो भी चुनाव हो, जो भी रिजल्ट रहे, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और लेकिन इतना क्लियर है कि बड़ा देखने लायक भी होगा ये चुनाव, क्योंकि आप देखिए कई लोगों की एक तरह से आप सोचिए सम्मान दाव पर लगा होगा। सिद्धू भी आप देखेंगे, सिद्धू भी अगर चुनाव जीतते हैं तो ही कांग्रेस में आप देखिए कि सिद्धू का जो कद है, जो उठ रहा था, वो बरकरार रहेगा, वरना आप सभी जानते हैं कि क्या हाल होने वाला है। तो इसीलिए तो बोल रहा हूं कि कांग्रेस के सामने और चरणजीत सिंह चन्नी के सामने बहुत सारी समस्याएं खड़ी हुई हैं, उसे किस तरह से ये निपटते हैं आने वाला वक्त ही बताएगा। अब हम लोग क्या बता सकते हैं, कोई हम आप ज्योतिषी तो है नहीं। इनके अगर हम लोग विवाद की बात करें तो आपने देखा होगा कि मी टू एक कैंपेन चला था और इस मामले में नाम आने के बाद विवादों में रहे। अमरिंदर सरकार में punjab के तकनीकी शिक्षा मंत्री थे उस समय, कौन? चरण सिंह चन्नी। 3 साल पहले इन्होंने एक सीनियर महिला ias अफसर को अश्लील मैसेज भेजने की वजह से विवाद में फंसे थे। और आपने देखा होगा मी टू कैंपेन के तहत कई राजनेताओं के एक तरह से पर्दा उठा, कई लोगों पर आपने देखा है कि केस दर्ज किए गए। और उस समय वे विदेश यात्रा पर गए हुए थे और विदेश यात्रा से लौटने के बाद चन्नी ने कहा था कि उन्होंने गलती से महिला अधिकारी को मैसेज भेज दिया था। हालांकि इस मामले में आप देखेंगे कि जो महिला अधिकारी थी इन्होंने कोई शिकायत दर्ज नहीं कराई थी। और इसके अलावा अमरिंदर सिंह ने भी मामले को सुलझा लेने का वादा किया था। लेकिन आप सभी जानते हैं कि punjab महिला आयोग ने इस मामले को लेकर राज्य सरकार को नोटिस भेजकर कार्रवाई की मांग की थी, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ias अधिकारी हो या इस तरह का कोई भी अधिकारी हो, उसकी कितनी वैल्यू रहती है इन राजनेताओं के सामने, आप सभी जानते हैं। हमारे देश में कहने के लिए आप जानते हैं कि वो कलेक्टर है, वो ias है, लेकिन हकीकत में आप सभी जानते हैं कि कितना उनके पास पावर रहती है, क्या रहता है। जो सत्य पर चलता है, आपने देखा है अमिताभ ठाकुर जैसा हाल होता है, जेल में डाल दिया जाता है, सस्पेंड कर दिया जाता है, समय से पहले हटा दिया जाता है। तो ये है हमारे देश की राजनीति, लोकतंत्र जिसे आप लोग कहते हैं। तो खैर छोड़िए इन बातों को, charanjit singh channi की यही कहानी है और मुझे लगता है कि काफी कुछ आप लोग इनके बारे में जान भी चुके हैं।